जी, आज के लेक्चर के अंदर हम बिल्कुल स्टार्ट करने वाले हैं कुछ और डेटा टाइप्स से कि डेटा की कुछ और टाइप्स भी होती हैं जिनमें Categorical Data होता है, Ordinal Categorical Data होता है, फिर मल्टीवेरिएट डेटा होता है, स्ट्रक्चर डेटा होता है, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा होता है, सेमी स्ट्रक्चर्ड डेटा होता है, बुलियन डेटा होता है, ऑडियो का डेटा होता है, टेक्सचरल डेटा होता है, टेक्सचुअल डेटा होता है, वीडियो का डेटा होता है। ये सारी की सारी डेटा टाइप्स हम देखने वाले हैं अब अपने इस लेक्चर के अंदर। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। Here you can see कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो डेटा टाइप्स हैं वो यहाँ पे आपके सामने मैं लिखता हूँ और डेटाबेस डेटा टाइप्स को बारी बारी देखते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो डेटा टाइप्स हमने पहले पढ़ी हैं आज उन्हीं से आगे हम मूव करेंगे, जिसको हम देखेंगे। फॉर एग्जांपल अब हम स्टार्ट करने वाले हैं Categorical Data से, यानी कि Categorical Data, Categorical Data यानी कि ऐसा डेटा जिसके अंदर आपके पास टेक्स्ट यूज होता है, ठीक है, जिसको हमने कल भी देखा था। ऐसा डेटा जिसके अंदर टेक्स्ट यूज होता है। और ये डेटा को देखते हुए हम काफ़ी चीज़ों को ख्याल में रख के भी चलते हैं, क्योंकि Categorical Data ऐसा डेटा होता है जिसको हम टेक्स्ट को यूज़ करते हैं and then we can actually we can group our data based on this, ठीक है। इस Categorical Data की बेस पे हम अपने डेटा को ग्रुप भी कर सकते हैं। कैसे ग्रुप कर सकते हैं मैं अभी आपके सामने दिखाता हूं आपको। हम अपने डेटा को इसकी बेस पे ग्रुप कर सकते हैं और ये क्या करता है, हमें लॉजिकल जो है हमारे पास लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग के लिए ज़रूरी होता है। अब इस डेटा के अंदर कौन-कौन सी डेटा टाइप्स हैं वो देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। मैं आपसे पूछता हूँ कि जिनका blood group, blood group A है वो यहाँ पे मुझे बताएं कि आपका ब्लड ग्रुप ए है। फिर मैं पूछता हूँ कि जिनका ए बी है वो भी बता दें, जिनका blood group A B positive है वो भी बता दें, नेगेटिव वाले भी बता दें। And then you can also ask के ब्लड ग्रुप ओ क्या है आपका, ठीक है। सो ये कुछ ग्रुप्स हैं, ये है Categorical Data ही। क्यों? क्योंकि हमारे पास यहाँ पे Categorical Data के अंदर कोई ऑर्डर नहीं है, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि जिनका ब्लड ग्रुप ओ है वो ज़्यादा एडवांस लेवल पे हैं और जिनका ब्लड ग्रुप ए है वो कम एडवांस लेवल पे है। So there is no order और रैंक। फिर हमारे पास जो अगला आता है Categorical Data की फॉर्म के अंदर, वो मैंने कल भी आपको बताया था, that is ordinal, ordinal categorical data, categorical data. और ये Ordinal Categorical Data क्या होता है? Ordinal Categorical Data ऐसा डेटा होता है जिसके अंदर हमारे पास क्लियर ऑर्डर होता है। We have clear order, क्लियर ऑर्डर, इसके अंदर क्लियर ऑर्डर होगा और ऑर्डर जो है वो Categorical Data के ऊपर लगेगा, Categorical Data के ऊपर जो है हमारा ऑर्डर लगेगा। अब इसकी एग्जाम्पल मैं अभी आपको बताता हूँ। हमारे पास Categorical Ordinal Data की काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं और रोज़ाना की बेसिस पे हमें काफ़ी नज़र भी आती हैं। से फॉर एग्जांपल मैं आपको कहता हूँ कि आपने किसी चीज़ को रेट करना है, रेटिंग। सो रेटिंग जो है बेसिकली वन स्टार रेट कर दें, टू कर दें, थ्री कर दें, फोर कर दें, फाइव कर दें, ये रेटिंग जो है जब हम करेंगे तो हमारे पास जो डेटा आएगा that would be Ordinal Categorical Data, ठीक है। और जब हम ऑर्डिनल कैटेगरी को देखते हैं, हम एक और काम कर सकते हैं, हम ये बता सकते हैं कि अच्छा जी आपकी एजुकेशन लेवल क्या है या क्वालिफिकेशन क्या है, एजुकेशनल लेवल क्या है आपका, ठीक है। सो जब हम एजुकेशनल लेवल को स्टडी करते हैं उसको भी हम ऑर्डिनल Categorical Data में रख सकते हैं, जिसके अंदर आप बता सकते हैं कि जी मेरी एजुकेशन जो है वो हाई स्कूल की है। आप ये भी बता सकते हैं कि जी नहीं मेरी हाई स्कूल की नहीं है, मैं अंडर ग्रेजुएट पढ़ता हूँ, अंडर ग्रेजुएट, ठीक है। और इसी तरीके से आप ये भी बता सकते हैं कि नहीं भाई मैं ग्रेजुएट में क्लासेस के अंदर या कॉलेज के अंदर ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, ठीक है। सो इस तरह का जो हमारे पास ऑर्डर भी हो और कैटेगरीज भी हो, इसको हम बोलते हैं Ordinal Categorical Data। और Ordinal Categorical Data और Categorical Data में यही फ़र्क है, जहाँ पे हमारे पास स्पेसिफिक ऑर्डर आ जाता है उसको हम कहते हैं Ordinal Categorical Data, जहाँ पे ऑर्डर नहीं होता उसको हम सिंपल Categorical Data कहते हैं। ये मेन फ़र्क है Categorical Data में एंड Ordinal Categorical Data में। ठीक हो गया जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। अब आगे चलते।